हेलो फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे जो mensuration 3D में इतने सारे फॉर्मूले हैं उनको हम कैसे केवल एक concept की सहायता से याद करते हैं, क्योंकि बहुत सारे फॉर्मूलेस होते हैं, घन, घनाभ, बेलन, खोखला बेलन, छिन्नक, शंकु, गोला, प्रिज्म, पिरामिड। तो इन सभी के फॉर्मूले हमें याद करना थोड़ा सा कन्फ्यूज़न वाला काम है। तो इस वीडियो में हम देखेंगे क्या कि एक आपको केवल क्या करना है, एक concept याद रखना है, बाकी आप खुद उन फॉर्मूलों को बना सकते हैं। स्टार्ट करते हैं। अब सबसे पहले जो mensuration 3D का पोर्शन है, 3D का पोर्शन है जो, इसमें आपसे पूछा जाएगा वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल। कोई भी एक आकृति होगी, चाहे वो घन की हो, घनाभ की हो, बेलन की हो, इसमें आपसे पूछा जाएगा वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल यानी कि कर्व्ड सरफेस एरिया, संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल जिसको हम लिखेंगे TSA, total surface area, and third पूछा जाएगा आपसे आयतन। तो जब भी आपसे वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल पूछा जाता है तो आपको क्या करना है, जो आकृति दी गई है उसमें आधार को देखना है, आधार का परिमाप करना है और गुणा ऊंचाई कर देना है। अभी आप इसको देखिए, फिर हम आपको इसमें जो आकृति को लेके आपको समझाएंगे। तो जब भी वक्र पृष्ठ का एरिया आपको फाइंड करना है तो इसमें आधार का परिमाप इंटू ऊंचाई करना होता है। जब भी आपको संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल फाइंड करना है तो इसमें आपको वक्र पृष्ठ यानी कि जो आपने वक्र पृष्ठ निकाला है वो और आधार और छत के क्षेत्रफल का योग करना पड़ता है। मान लीजिए ये घन है तो यहाँ पे जो एक इसका वक्र पृष्ठ होगा वो क्या होगा, इसकी ये दीवार, ए वाली, ए वाली और ए वाली, मतलब जो जैसे हम एक अपना कमरा देख लेते हैं तो उसकी जो चारों दीवारें होती हैं वो वक्र पृष्ठ कहलाती हैं। ठीक है, अब यदि हम नीचे का फर्श और ऊपर जो छत है अगर हम उसको भी ऐड कर देते हैं तो वो क्या हो जाता है, संपूर्ण पृष्ठ हो जाता है। तो आपको क्या है याद रखना है कि जो संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल है वो उसमें वक्र पृष्ठ प्लस आधार व छत के क्षेत्रफल का योग करना है। नेक्स्ट यदि आपको आयतन फाइंड करना है तो क्या करना है, आधार का क्षेत्रफल इंटू ऊंचाई। ठीक है, अब आपको और अच्छे से समझ में आएगा। सबसे पहले हम लेते हैं घन की आकृति। ठीक है, तो घन क्या होता है, घन में आपको रखना है या वर्ग और घनाभ में रखना है आयत। घन क्या होता है, वर्ग से मिलकर बनता है, छह वर्ग से मिलकर घन बनता है। तो इस तरीके से ये आकृति हो गई हमारी घन की। ओके, अब इसमें क्या होती हैं, छह वर्ग यानी कि एक दो तीन चार, चारों दीवारें और नीचे का और ऊपर का। तो इसमें आपको क्या करना है, अब अगर इसका हम वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल निकालते हैं तो याद बिल्कुल नहीं करना, इसका जो वक्र पृष्ठ होता है यानी कि जो घन का वक्र पृष्ठ होता है उसको हम पार्श्व पृष्ठ बोलते हैं, ठीक है। यहाँ इसको हम बोलते हैं पार्श्व पृष्ठ या कमरे की चारों दीवारों का क्षेत्रफल, घनाकार या वर्गाकार कमरे की चारों दीवारों का क्षेत्रफल। तो इसके लिए आपको क्या करना है, जब भी आपको वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल निकालना है तो आधार का परिमाप लेना है। तो इसमें जो आधार है वो क्या है, ये है अपना आधार, ये नीचे वाला हिस्सा क्या है अपना आधार है। और आधार हमने अभी बताया आपको वर्ग से मिलकर क्या बनता है, घन बनता है। तो इसका जो आधार है वो क्या होगा, आधार क्या होगा, एक वर्ग होगा। और यदि वर्ग है तो वर्ग का आपको यहाँ पे परिमाप करना है। यहाँ पे लिखा हुआ है आधार का परिमाप, तो आधार हमारा वर्ग है तो वर्ग का परिमाप क्या होता है यहाँ पे आपको याद होना चाहिए फोर इंटू ए, ओके, इंटू ऊंचाई। तो यहाँ पे ऊंचाई निकालनी है। अब इसकी ऊंचाई क्या होगी, चूँकि ये वर्ग से मिलकर बना है तो इसकी जो सभी भुजा होती हैं वो क्या होती हैं, बराबर होती हैं। तो इनकी जो सभी भुजाएं हैं वो क्या होगी, इक्वल होगी। तो जो ऊंचाई है ये, तो ऊंचाई भी इसकी क्या होगी, ए होगी। तो यहाँ पे हम इंटू ए कर देते हैं। तो यहाँ पे जो पार्श्व पृष्ठ निकलेगा वो निकलेगा फोर ए स्क्वायर। इसी तरीके से अगर हम इसका टी एस ए यानी कि संपूर्ण पृष्ठ निकालते हैं, इसका यदि हम संपूर्ण पृष्ठ फाइंड करते हैं तो आपको क्या करना है, वक्र पृष्ठ। तो यहाँ पे लिखा हुआ है वक्र पृष्ठ, तो हम लिख लेते हैं फोर ए स्क्वायर वक्र पृष्ठ प्लस यहाँ पे लिखा है आधार व छत के क्षेत्रफल का योग। तो इसका जो आधार है वो क्या है, वर्ग है, तो वर्ग का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, ए स्क्वायर प्लस यहाँ इसका जो छत है, ये वाला जो आपको इसका ऊपर का हिस्सा दिख रहा है, ये छत इसका माना जाएगा। तो छत भी इसमें वर्ग के रूप में है, तो इसका भी जो क्षेत्रफल होगा वो ए स्क्वायर होगा। हम सभी को जब ऐड करते हैं तो इस हमारा आंसर आएगा सिक्स ए स्क्वायर। ओके, आपको इसको याद करने की ज़रूरत नहीं है, आपको केवल इन concept को याद करने की ज़रूरत है। नेक्स्ट है हमारा आयतन। तो आपको घन का आयतन क्या है, क्या होता है आपको याद है, ए घन। कैसे फाइंड करते हैं, आधार का क्षेत्रफल। आधार हमारा यहाँ पे क्या है, वर्ग है। अब वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है, ए स्क्वायर होता है, इंटू ऊंचाई क्या है हम देख चुके हैं, ऊंचाई क्या है इसकी, ए है, तो इंटू ए कर देंगे तो यहाँ पे आ जाएगा ए घन। देखो इस तरीके से हमने क्या किया, इसका C S A, T S A and volume find किया। अब हम नेक्स्ट लेते हैं आकृति, तो आपको और अच्छे से समझ में आएगा। अब घन के स्थान पर हम लेते हैं घनाभ।
तो नेक्स्ट है हमारा घनाभ। घनाभ क्या होता है? जैसे घन वर्ग से मिलकर बनता है, वैसे ही जो घनाभ है वो आयत से मिलकर बनता है। तो ये हो जाएगा हमारा घनाभ। अब इसमें यदि सबसे पहले सुन लो, यदि आपको कमरे की चारों दीवारों का क्षेत्रफल निकालने के लिए आए तो आप समझ जाना वहाँ पे आपसे सर्व कर्व्ड सरफेस एरिया पूछ रहा है वो, ठीक है। <clears throat> तो अब घनाभ, घनाभ के लिए हम करते हैं, जो इसका जो आधार है वो आपको आयताकार दिख रहा होगा, ठीक है। तो ये जो आयताकार है इसका आधार भी आयताकार है और इसका जो छत है वो भी आपको आयताकार दिख रहा होगा। तो वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल यदि हमें यहाँ पे फाइंड करना है तो आधार का परिमाप, आधार क्या है इसका? आयत, और आयत का परिमाप क्या होता है हम जानते हैं, दो गुणा लंबाई धन के चौड़ाई इंटू ऊंचाई। यहाँ पे जो इसकी ऊंचाई है वो क्या हो जाएगी? एच हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे जो ऊंचाई है वो एच हो जाएगी। तो जो घनाभ का कर्व्ड सरफेस एरिया जो होता है वो क्या होता है? Two L plus V into H, okay. ये इसका नॉर्मली सूत्र हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारा टोटल सरफेस एरिया। अगर हम टोटल सरफेस एरिया देखते हैं तो उसमें क्या है? वक्र पृष्ठ, यानी कि two L plus V into H plus आधार व छत के क्षेत्रफल का योग। आधार आयत है, छत भी आयत है, तो आधार का क्षेत्रफल क्या होता है? लंबाई गुणित चौड़ाई प्लस और छत का क्षेत्रफल भी लंबाई गुणित चौड़ाई होता है। अब हम इसको थोड़ा सा व्यवस्थित करके लिख लेते हैं। तो कैसा करेंगे, इसका इसमें गुणा टू एच का एल में, तो two H L plus two H B, two H B plus L का एल में करेंगे यहाँ पे तो क्या होगा, या फिर यहाँ इसको लिख सकते हैं हम टू एल इंटू we. तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, two H L plus two H B plus two L plus के टू बी, ओके। यहाँ पे हम इसको इस तरीके से लिख सकते हैं। अब यहाँ पे यदि हम टू एल बी, सॉरी यहाँ पे क्या होगा, मैंने यहाँ प्लस सोच लिया था, यहाँ पे टू एल वी होगा। यहाँ पे हमने अब टू को कॉमन किया, टू कॉमन यहाँ पे करेंगे और कोष्टक में क्या हो जाएगा, एच एल प्लस के एच बी प्लस के एल बी। अब यहाँ पे आपको थोड़ा समझ में नहीं आ रहा होगा तो देखो, तो एल बी को यहाँ लिख लेते हैं, एल बी प्लस के बी एच प्लस के एच एल, यही होता है ना, दो गुणा लंबाई चौड़ाई प्लस चौड़ाई ऊंचाई प्लस ऊंचाई और लंबाई। तो ये क्या हो जाता है, घनाभ का संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल हो जाता है। तो हम इसको याद तो ऐसे ही करेंगे कि two L B plus B H plus H L, लेकिन आपको इस concept को याद रखना है, इससे आप इसको फाइंड कर सकते हो, ठीक है। तो ये हो गया। नेक्स्ट यदि हम घनाभ के आयतन की बात करते हैं तो आयतन का फॉर्मूला क्या होता है, आधार का क्षेत्रफल इंटू ऊंचाई। आधार क्या है यहाँ पे, आयत है, तो आयत का क्षेत्रफल क्या होगा, लंबाई गुणा चौड़ाई, और ऊंचाई क्या होती है, इंटू ऊंचाई। तो जो घनाभ का आयतन होगा वो लंबाई गुणा चौड़ाई गुणा ऊंचाई हो जाएगा। इस तरीके से हमने घनाभ के भी देखे। अब नेक्स्ट हम देखते हैं, नेक्स्ट आकृति हम लेते हैं वेलन। नेक्स्ट आकृति हमारी वेलन। वेलन क्या होता है, ये है हमारा वेलन, ठीक है। यहाँ पे, यहाँ पे इसकी त्रिज्या हो जाएगी आर, और जो ये इसकी क्या है, ये इसकी ऊंचाई एच हो जाएगी। जो इसका आधार है वो क्या आपको दिखाई दे रहा है, आधार, आधार में वृत्त दिखाई दे रहा है, और जो इसका छत है इसमें भी आपको वृत्त दिखाई दे रहा है। तो आप देखो सिंपली क्या करना है आपको, वक्र पृष्ठ का जो क्षेत्रफल फाइंड यदि आपको करना है तो आधार का परिमाप, आधार क्या है, वृत्त, तो वृत्त का परिमाप यानी कि वृत्त की परिधि क्या होती है, टू पाई आर इंटू ऊंचाई, तो उसको ऊंचाई क्या है, एच, तो इसका जो सी एस ए हो जाएगा वो टू पाई आर एच हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारा टी एस ए। <clears throat> थोड़ा फास्ट देखेंगे, अब आपको concept समझ आ गया है। तो वक्र पृष्ठ क्या होता है, two pi R H plus आधार व छत के क्षेत्रफल का योग। आधार क्या है, वृत्त, छत क्या है, वृत्त, तो दोनों के क्षेत्रफलों का योग, तो पाई आर स्क्वायर प्लस के पाई आर स्क्वायर, तो यहाँ पे हो गया two pi R H plus ए हो गया टू पाई आर स्क्वायर, यहाँ पे टू पाई आर कॉमन हो जाएगा, एच प्लस आर, ये हो जाता है हमारा बेलन का संपूर्ण पृष्ठ। अब बेलन का आयतन आपको फाइंड करना है, तो आयतन के लिए आधार का क्षेत्रफल, तो वृत्त के क्षेत्रफल का सूत्र होता है पाई आर स्क्वायर इंटू ऊंचाई क्या है, एच, तो ये हो जाएगा। तो बेलन का जो आयतन हो जाएगा वो पाई आर स्क्वायर एच हो जाएगा, ठीक है। अब हम नेक्स्ट करते हैं बेलन के बाद खोखला बेलन। यदि आपको खोखला बेलन आ जाए तो आपको क्या करना है, तो इस तरीके से एक खोखला बेलन हो जाएगा, एक खोखला बेलन है आपका। अब इसमें जो ये छोटा वाला बेलन है इसकी त्रिज्या आप आर मान लेते हो और इस जो बड़े वाले बेलन की त्रिज्या आप कैपिटल आर मान लेते हो, ठीक है। और इसकी जो ऊंचाई है वो एच मान लेते हो। तो इसका जो वक्र पृष्ठ होगा सी एस ए होगा, वो क्या होगा, आधार का परिमाप। आधार क्या है अपना, वृत्त, ठीक है, ये दोनों आधार हैं अपने, तो वृत्त हो जाएगा, तो इसका जो परिमाप हो जाएगा वो हो जाएगा टू पाई, जो ये बड़ा वाला वृत्त है तो इसकी त्रिज्या कैपिटल आर एच हो जाएगी, प्लस इस छोटे वाले आधार का भी लेंगे अपन तो टू पाई आर एच हो जाएगा। अब यदि हम टी एस ए की बात करें, देखो यहाँ पर दो वृत्त हैं आधार में, इसलिए आपने बड़े वृत्त की त्रिज्या वाला भी यहाँ पे लिया है और छोटे वृत्त की त्रिज्या वाला भी लिया है। ओके, टी एस ए निकालने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, टू पाई एच कॉमन कर सकते हो, R plus R. Okay, T S A निकालने के लिए आपको क्या करना है, वक्र पृष्ठ लिखना है, two pi H capital R plus small R plus आधार व छत के क्षेत्रफल का योग। तो आधार का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, pi pi R square minus pi R square. क्या देखो पाई जो ये बड़ा वाला क्षेत्रफल है तो कैपिटल आर स्क्वायर हो जाएगा और उसमें से हम इसको घटा देंगे तो इस जो बीच वाले एरिया का हमारा क्षेत्रफल निकल आएगा इस पर, तो इसमें से घटाते हैं पाई स्मॉल आर स्क्वायर. अब यही सेम ऊपर होगा तो इसको हम प्लस क्या कर देंगे, पाई आर स्क्वायर माइनस के पाई आर स्क्वायर. फिर यदि हम इसको सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा two pi H R plus R plus, यहाँ पे जब हम इनको पूरा का पूरा सॉल्व करेंगे तो आएगा two pi R square minus के आर स्क्वायर. ये हो जाएगा इसका टी एस ए। अब यदि हम इसका वॉल्यूम फाइंड करें तो कैसे आएगा, वॉल्यूम के लिए आधार का क्षेत्रफल, आधार क्या है हमारा, pi capital R square minus pi small R square. तो ये क्या हो गया, आधार का क्षेत्रफल। अब देखो यहाँ पर ये तो आधार हो गया, आधार का क्षेत्रफल यानी कि ये इस वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है, pi R square into H. अब प्लस, चूंकि यहाँ पे छोटा वाला वृत्त भी है इसलिए छोटे वाले वृत्त का भी लेंगे pi R square into H. तो यहाँ पे हम पाई एच कॉमन करेंगे और आर स्क्वायर माइनस के आर स्क्वायर, तो ये क्या हो जाएगा हमारा वॉल्यूम हो जाएगा, ठीक है। इसी तरीके से I hope आपको ये समझ में आ रहा होगा। इसी तरीके से हम नेक्स्ट जो आकृति लेते हैं वो लेते हैं शंकु। शंकु और गोला दो और अपने बचे हैं। शंकु, तो शंकु के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे ये हमारा शंकु हो गया, यहाँ पे ये कैपिटल आर है और ये इसकी ऊंचाई है एच। शंकु में एक तिर्यक ऊंचाई होती है एल। ओके, तो तिर्यक ऊंचाई, सबसे पहले तो शंकु की तिर्यक ऊंचाई कैसे फाइंड करते हैं एल बराबर, तो देखो यहाँ आपको ये राइट एंगल ट्रायंगल दिख रहा होगा यहाँ पे, ओके। तो एल यानी कि कर्ण का वर्ग, तो कर्ण का वर्ग बराबर होता है लंब का वर्ग प्लस आधार का वर्ग। तो एल बराबर कैसे फाइंड होगा, रूट के अंदर एच का स्क्वायर प्लस आर का स्क्वायर, ये अपनी शंकु की तिर्यक ऊंचाई हो गई। अब वक्र पृष्ठ, वक्र पृष्ठ के लिए आपको आधार का परिमाप लेना है। तो आधार का परिमाप क्या हो जाएगा यहाँ पे पाई आर, और जो ये यहाँ पे जो ये क्या है यहाँ पे ये तिर्यक ऊंचाई है, इसमें जो नॉर्मल ऊंचाई है ये नहीं लेना आपको, यहाँ पे याद रखना है तिर्यक ऊंचाई लेना है। तो जो सी एस ए हो जाएगा वो पाई आर एल हो जाएगा। संपूर्ण पृष्ठ क्या हो जाएगा, संपूर्ण पृष्ठ हो जाएगा वक्र पृष्ठ प्लस आधार का क्षेत्रफल। इसमें ऊपर तो कुछ है ही नहीं है ना, इसलिए यहाँ टू पाई आर की जगह आपने पाई आर लिया है। तो पाई आर एल प्लस आधार का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा पाई आर स्क्वायर. तो यहाँ पे हम करेंगे pi r L plus R, ये हो जाएगा शंकु का संपूर्ण पृष्ठ। नेक्स्ट अपन देखते हैं वॉल्यूम। वॉल्यूम क्या होता है, आधार का क्षेत्रफल। आधार का क्षेत्रफल है पाई आर स्क्वायर इंटू ऊंचाई है एच। अब आधार का क्षेत्रफल क्या होगा, देखो यहाँ पे हमने देखा ये है हमारा आधार, ये है हमारा क्षेत्रफल। यहाँ पे देखो आप, अगर आप इसको इस तरीके से बढ़ाते हैं और इस तरीके से बढ़ाते हैं तो ये बेलन हो जाता है। बेलन एक, ये दूसरा हिस्सा, ये तीसरा हिस्सा, यानी कि जो हमारा बेलन का आयतन हमने पढ़ा था पाई आर स्क्वायर एच, इसका अगर हम वन थर्ड कर देते हैं तो वो शंकु का आयतन हो जाएगा। आप इसको ऐसे भी याद रख सकते हो, है ना। तो इस तरीके से हमने शंकु का देखा। अब नेक्स्ट है हमारा शंकु के बाद गोला। गोले का और हम देख लेते हैं। तो यहाँ पे है हमारा क्या, गोला। गोले में क्या होता है, गोला तो ठोस होता है, मतलब इस तरीके से वो अंदर पूरा का पूरा भरा हुआ होता है, है ना। यानी कि आप एक वॉल को ले लो तो ये गोला है। तो गोले का जो पृष्ठीय क्षेत्रफल, यानी कि जो गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है, ओके, तो गोले का यदि हम पृष्ठीय क्षेत्रफल की बात करते हैं तो वो होता है four pi r square, okay. और गोले का जो पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है फोर पाई आर स्क्वायर, इसका जो वक्र पृष्ठ होता है वो होता है थ्री पाई आर स्क्वायर, है ना। ये होता है टोटल सरफेस एरिया, ये होता है इसका सी एस ए, एंड इसका जो वॉल्यूम होता है गोले का वो होता है four by three pi r cube. इसको आप याद कर लो, four by three pi r cube, okay, pi r cube ये होता है इसका आयतन गोले का। अब यदि इसी में हम अर्ध गोला ले लेते हैं तो अर्ध गोला का फोर पाई आर से क्या हो जाएगा, टू पाई आर स्क्वायर हो जाएगा इसका। एंड जो इसका आयतन होगा तो इसको हम आधा कर देते हैं। इसको यदि हम आधा कर देंगे तो हो जाएगा दो बटे तीन पाई आर क्यूब, तो ये अर्ध गोले का आयतन हो जाएगा। ओके, और जो ये थ्री पाई आर स्क्वायर है ये हमारा अर्ध गोले का संपूर्ण पृष्ठ हो जाएगा और ये अर्ध गोले का वक्र पृष्ठ हो जाएगा। इसके बाद इसके बाद आपकी दो जो आकृति हैं वो और आती हैं, कौन सी, एक प्रिज्म आती है, तो आप नॉर्मली देख सकते हैं एक प्रिज्म, प्रिज्म क्या होता है, कुछ इस तरीके से आकृति होती है उसकी, ये हमारा प्रिज्म होता है, है ना। और इसी में अगर आता है आपका पिरामिड, तो पिरामिड क्या होता है, कुछ इस तरीके से होता है, जैसे आप तराजू को लेते हैं ना, ये पिरामिड होता है। और नेक्स्ट हमारा आता है छिन्नक, तो छिन्नक क्या होती है, हमारी बाल्टी होती है, ये छिन्नक होता है। ठीक है, तो आपको इनके कैसे फॉर्मूले निकालने हैं, इनके अलग से कोई फार्मूला नहीं है, जब भी आ जाता है तो आपको उसमें नॉर्मली दिया रहेगा। यदि आपको वक्र पृष्ठ निकालने आता है तो आधार का परिमाप इंटू ऊंचाई कर देना है। संपूर्ण पृष्ठ निकालने आता है तो वक्र पृष्ठ प्लस आधार और छत के क्षेत्रफल का योग कर देना है। नेक्स्ट यदि आयतन आपको फाइंड करने को आता है तो आधार का क्षेत्रफल इंटू ऊंचाई कर देना है। तो यहाँ पे जी माय mensuration 3D complete हुई। और आपको mensuration two D, two D के भी आपको यदि ये फॉर्मूले समझने हैं तो आप कमेंट, कमेंट ज़रूर करें। Thank you.